हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Geometry एंड मेंसुरेशन की इस वीडियो लेक्चर सीरीज़ पे। इस वीडियो लेक्चर में मैंने एक नया कंटेंट आपके लिए प्लान किया हुआ है। यहाँ पर लिखा हुआ है हेडिंग में लाइन एंड एंगल्स, ठीक है। तो एंगल्स का बेसिक मैं इसके पहले कन्वे कर चुका हूँ शुरू के तीन वीडियोस में। ये चौथे वीडियो में मैं लाइन के कंटेक्स्ट में एंगल समझाने वाला हूँ। देखो कैसे, जैसे ये दो पैरेलल लाइंस मैंने ड्रॉ कर दी, ये रही P और ये रही Q। तो P और Q जो है दो पैरेलल लाइंस है, ठीक है। अब एक मैंने ट्रांसवर्स खींचा, लेट से L, एक तिर्यक रेखा खींची L। अब इस ट्रांसवर्स की वजह से कुछ एंगल्स बनेंगे यहाँ पर इस तरीके से, ये रहे वो, ठीक है। इस ट्रांसवर्स की वजह से कुछ एंगल बन गए। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, ये जो मैंने एंगल्स बनाए हैं one two three four five six seven eight, इन एंगल्स के बीच में ना रिलेशंस होता है, तो हम लोग ये रिलेशंस समझने वाले हैं। और वो रिलेशंस जो मैं अभी यहाँ पर कन्वे करने वाला हूँ आपको, सारे रिलेशंस मैं इन क्वेश्चंस में अप्लाई करके बताऊँगा, ठीक है। तो मैंने कुछ क्वेश्चंस भी लिए हुए हैं उस कॉन्सेप्ट के एप्लीकेशन के लिए, तो आप एक बार पहले रिलेशंस समझ लीजिए। सबसे पहला relation, angle two is equal to angle three and angle one is equal to angle four, ठीक है। वैसे ही एंगल सिक्स होता है एंगल सेवन के बराबर और एंगल फाइव होता है एंगल एट के बराबर। देखो मैंने जो जो टर्म्स लिखे हुए ना यहाँ पर, वो सारे टर्म्स को आपको इन फिगर में ना ढूंढना है, आपको इन फिगर में नोटिस करना है। जब आप उन सारे टर्म्स को इन फिगर में नोटिस करोगे फिर उसके बाद जो रिलेशन बनेगा उसको आप रियलाइज कर पाओगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा है टू और थ्री बराबर है, तो ये रहा टू और थ्री दोनों बराबर है, वन और फोर बराबर है, ये रहा वन और फोर दोनों बराबर है, सिक्स और सेवन बराबर है, this is six this is seven बराबर है, फाइव और एट बराबर, this is five this is eight बराबर है, ठीक है। तो व्हाट माय पॉइंट इज कि ये जो रिलेशन बनाया ना मैंने, इस रिलेशन को कहते हैं हम लोग vertically opposite angle, vertically opposite angle, मतलब इसे कहा जाता है शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है। तो वर्टिकली अपोजिट एंगल देखो किस तरह से बनते हैं और वो आपस में हमेशा इक्वल रहते हैं। तो ये बन गया पहला रिलेशन, गॉट इट। दूसरा रिलेशन सुन लेते हैं, second relation, angle one, angle one is is equal to angle five, angle two is is equal to angle six, angle three is is equal to angle seven, angle four is is equal to angle eight, ठीक है। देखो जरा, वन और फाइव इक्वल है, टू और सिक्स इक्वल है, थ्री और सेवन इक्वल है, फोर और एट इक्वल है। इसे हम लोग कहते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल, करस्पॉन्डिंग एंगल। जो मैंने यहाँ पर एंगल्स लिखे हैं ये कहीं भी कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन आपको पोजीशन देखनी है उनके बीच में कि कैसे करस्पॉन्डिंग एंगल बनते हैं, उसकी पोजीशन वहाँ पे फोटो में रियलाइज कीजिए, ठीक है। करस्पॉन्डिंग एंगल को बोलते हैं हम लोग संगत कोण, तो ये रहे संगत कोण जो आपस में इक्वल होते हैं, कंफर्टेबल। अब तीसरा है, तीसरा है दरअसल, uh, which is alternate angle. Alternate angle, alternate angle में क्या होता है, इसको हिंदी में एकांतर कोण बोला जाता है। ऑल्टरनेट एंगल में क्या होता है, हम लोग ना जेड ढूंढते हैं, जेड हम लोग ऑलवेज जेड सर्च करते हैं, ठीक है। तो जेड के कंटेक्स्ट में क्या होगा कि ये दो दोनों शेप होंगे, ये वाले दोनों, ये दोनों कॉर्नर आपस में इक्वल हो जाते हैं। तो अल्टरनेट एंगल में आपको क्या करना है, हमेशा जेड ढूंढना है, और जेड में ये दोनों कॉर्नर हमेशा क्या मिलेंगे आपको, इक्वल मिलेंगे। मैं आपको जेड ढूंढ के बताता हूँ यहाँ पर। जैसे आप अगर नोटिस करोगे तो ये आपको एक जेड दिखाई दे रहा होगा, देखो दिखाई दे रहा है। तो अगर ये जेड है तो इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से एंगल 4 बराबर हो जाएगा एंगल 5 के। अरे थोड़ा, और जैसे मैंने अभी जेड ड्रॉ किया इसका उल्टा जेड भी बनाया जा सकता है, तो इसका मतलब एंगल 3 बराबर हो सकता है एंगल 6 के। देखो ये रहा 3 और ये रहा 6, इस तरीके से एक और जेड बन सकता है। ये मैंने डॉट डॉट किया आपके लिए, पॉइंट आ रहा है समझ में। तो व्हाट माय पॉइंट इज, मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि जेड जहाँ जहाँ बनेगा वहाँ वहाँ पर उसके जो कॉर्नर्स में एंगल बनते होंगे सारे इक्वल हो जाएंगे, और उनको आप क्या बोलेंगे, एकांतर कोण, मतलब कि अल्टरनेट एंगल। कंफर्टेबल है। तो ये तीन रिलेशंस हैं, एक रिलेशन और है वो भी देख लो। दरअसल एंगल 3, यहाँ पे लिख देता हूँ, एंगल 3 और एंगल 5 को जब आप जोड़ोगे ना तो रिलेशन बनता है 180 डिग्री का। देखो कैसे बन रहा है, ये रहा एंगल 3 और ये रहा एंगल 5, मतलब जब इन दोनों को आप ऐड करोगे तो कितना बनना चाहिए, 180 डिग्री। वैसे ही 4 और 6 को जब आप ऐड करोगे, एंगल 4 और एंगल 6 को ऐड करोगे तब भी क्या बनेगा, 180 डिग्री। तो ये रिलेशंस है, आप समझोगे किस तरीके से मैं रिलेशन ड्रॉ कर रहा हूँ, और जो तरीके से मैंने इसको अप्लाई किया ना वो फिर इन क्वेश्चंस में लगाने वाला हूँ मैं, ठीक है। तो मैंने आपको चार चीज़ें बता दी। एक मैंने आपको बताया vertically opposite angle, corresponding angle, alternate angle, और फिर ये जो 3 और 5 है या जो 4 और 6 है दोनों का सम इक्वल होता है, और दोनों का सम जो है 180 डिग्री के इक्वल होता है, ठीक है। तो ये रिलेशंस आपको कॉपी करने, ये होगी इसकी थ्योरी। अब एक बार इस थ्योरी को, आप इसे कॉपी कर लीजिएगा इत्मीनान से। अब एक बार इस वाली थ्योरी को मैं आपको क्वेश्चंस में अप्लाई करना सिखा रहा हूँ, एक बार इत्मीनान से देख लेते हैं, ठीक है। इस वाली थ्योरी को आपको क्वेश्चंस में अप्लाई करना सिखा रहे हैं, एक बार इत्मीनान से सीख लीजिए। चलो सुनते हैं। देखो भाई, क्वेश्चन नंबर 1 क्या कहता है। क्वेश्चन 1 में एक इस तरह का डायग्राम बना हुआ है और आपसे पूछ रहा है कि y की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ज्योमेट्री पढ़ने के लिए जरा समझना है चीज़ों को। आपको ना हर फोटो का ना दो फोटो बनाना है। पहला जो क्वेश्चन है जो यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है, फिर उसका सॉल्यूशन लिखेंगे आप नीचे, फिर एक और फोटो है सेम टू सेम ऐसे ही बनाएंगे, और जो मैं चेंजेस उसमें कर रहा हूँ वो चेंजेस आप नोट करेंगे। तो इससे क्या होगा, जब आप दो फोटो बनाओगे तो, तो आपको फ्यूचर में समझ में आएगा कि क्वेश्चन क्या गिवन था और उसमें क्या चेंजेस करके हमने उस क्वेश्चन को सॉल्व किया था।
गॉट इट? तो ज्योमेट्री पढ़ने का ये सबसे सही तरीका है। व्हाट माय पॉइंट इज, आपको दो फोटो बनानी है, एक क्वेश्चन की फोटो और एक सॉल्यूशन की फोटो, ताकि जब आप फ्यूचर में पढ़ो तो आपको समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन में ये गिवन था और उसका सॉल्यूशन में हमने ये किया था। तो आप पहले ये फोटो बनाइए क्वेश्चन में, ठीक है। अब सॉल्यूशन में एक और फोटो इसी यही वाली कॉपी कर लीजिए और उसका सॉल्यूशन समझिए। देखो भाई, हमको क्या पता होता है कि एक लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का सम होता है 180 डिग्री। एक लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का सम होता है 180 डिग्री। अब क्योंकि ये फाइव वाई है तो मैंने बताया था ये दोनों this is vertically opposite angle है, शीर्षाभिमुख कोण है, तो ये भी हो जाएगा फाइव वाई, ठीक है। तो नाउ आई कैन राइट, अब मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ, मैं क्या लिख सकता हूँ, five y plus five y plus two y is equal to one eighty degree. तो ये हो जाएगा twelve y is equal to one eighty degree, which means that y is equal to one eighty degree upon twelve. तो जैसे आप इसे कैंसिल आउट करोगे तो सिक्स थ्री जा सिक्स टू जा थर्टी अपॉन टू, इसका मतलब हो जाएगा फिफ्टीन डिग्री। तो y की वैल्यू आएगी फिफ्टीन डिग्री। तो पहले क्वेश्चन में उसने पूछा था कि y की वैल्यू क्या होगी, तो आपका जवाब होना चाहिए y की वैल्यू होगी फिफ्टीन डिग्री। तो ये जो रेड कलर है ये सॉल्यूशन का पार्ट है, गॉट इट। तो आपको क्वेश्चन में ही रेड कलर नहीं कर लेना है, कंफ्यूजन आता है फ्यूचर में पढ़ाई करने में। दो अलग अलग फोटो बनाइए और फिर उस तरह से बताइए कि क्वेश्चन में ये गिवन था और हमने ये चेंजेस करके क्वेश्चन को सॉल्व किया है। तो फ्यूचर में थोड़ा नोट्स जब अच्छे बनते हैं ना तो पढ़ाई करने में मज़ा आता है। कुछ भी करने से पढ़ाई नहीं होती है, एक सही डायरेक्शन में सही तरीके से पढ़ाई करने से चीज़ें समझ में आती है और पेपर निकलता भी है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू सुनते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में उसने क्या कहा है कि ये फिगर आपको गिवन है और आपको ए बी और सी की वैल्यू बतानी है। ए बी सी कोई इंटीजर हो सकते हैं, आपको उनकी वैल्यू बतानी है, उनकी वैल्यू। आ रहा है पॉइंट समझ में? तो देखो कैसे निकलेगा। स्टाइल वही अपन लगाएंगे कि एक लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का सम कितना होता है 180 डिग्री। ये रही वो लाइन जिस पर बन रहे हैं ये सारे एंगल और इन सभी का सम क्या हो जाएगा 180 डिग्री। तो इसका मतलब मैं क्या लिख सकता हूँ, four b plus seventy five plus b is equal to one eighty degree, ठीक है। तो फोर बी प्लस बी हो जाएगा five b plus seventy five is equal to one eighty degree. इसका मतलब आप जैसे ही five b is equal to निकालोगे तो वो आ जाएगा वन ज़ीरो फाइव, मतलब कि आ जाएगा ट्वेंटी वन डिग्री, ठीक है। तो आपको बी की वैल्यू मिल जाएगी, बी की value which is twenty one degree. अब आपके पास बी की वैल्यू आ गई है तो आप ए और सी की वैल्यू बहुत आराम से निकाल सकते हो। देखो मैं आपको निकाल के बताता हूँ। देखो ज़रा, अगर आप इन दोनों को देखो, इसे और इसे, ठीक है, तो ये दोनों फोर बी और ए, ये दोनों आपको दिखेंगे वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। फोर बी और A are the vertically opposite angle. इसका मतलब क्योंकि वर्टिकली अपोजिट है तो वो दोनों बराबर होते होंगे। Four b is equal to होता होगा ए के, है ना। तो ए की वैल्यू हो जाएगी, ए की value four into twenty one मतलब कि ए की वैल्यू हो जाएगी फोर टू जा एट, मतलब कि एटी फोर डिग्री। देखो आया समझ में, four B is equal to A, B की वैल्यू मैंने ट्वेंटी वन निकाले थे, यहाँ पर मैंने पुट कर दिया, तो ए की वैल्यू आ गई मेरे पास एटी फोर डिग्री। यहाँ तक कंफर्टेबल है अपन, ठीक है, ये हो गया। अब बारी है सी निकालने की। सी के लिए अपन क्या करेंगे, एक लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का सम होता है वन एटी डिग्री, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, इसे रफ कर देता हूँ, इसे कॉपी कर लेना, इसे रफ कर रहा हूँ, थोड़ा स्पेस चाहिए होगा मुझे। तो इसका मतलब क्या होगा, you may write two C plus A is equal to one eighty degree, ठीक है। Two C plus A is equal to one eighty degree, तो इसका मतलब two C is equal to हो जाएगा eighty four degree plus one eighty degree, so two C is equal to one eighty minus eighty four degree, है ना। सो आप क्या लिख सकते हो, C is equal to, one eighty minus eighty four, which means that ninety six upon two, ninety six upon two करोगे तो आ जाएगा उसकी वैल्यू फोर्टी एट डिग्री। तो आपको तीनों की वैल्यू मिल गई। बी की वैल्यू आपने निकाली थी ट्वेंटी वन, ए की वैल्यू एटी फोर और सी की वैल्यू फोर्टी एट। समझ में आ गया, ठीक है। तीनों के तीनों केस डिफाइन हो गए। तो इत्मीनान से इसे देख लीजिए बढ़िया से। धीरे धीरे ना अभी ना आप थोड़ा ना उन चीज़ों को जो मैंने अभी आपको यहाँ पे कंसेप्ट में सिखा उससे यहाँ पर अप्लाई करना सीख लो, फिर उसके बाद में जब लेवल बढ़ा हुआ तो आपको सॉल्व करने में मज़ा भी आएगा मेरे साथ, ठीक है। अभी मैं बेसिक कन्वे कर रहा हूँ, धीरे धीरे आप चीज़ों को सीखो कैसे अप्लाई किया जाता है। जैसे ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, क्वेश्चन बोल रहा है कि ये पी है और ये क्यू है, दो लाइन है, this is P this is Q, दोनों ही पैरेलल है। ये दोनों लाइन, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन, ये आपस में पैरेलल है, ठीक है। और आपसे वो ये कह रहा है कि अगर ये वाला एंगल 55 है तो x की वैल्यू क्या होगी, उसने x की वैल्यू आपसे पूछी हुई है। क्वेश्चन आगे समझ में, देखो किस तरह से सॉल्व होगा। मैं क्या करने वाला हूँ इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, P और Q के पैरेलल में एक लाइन खींच रहा हूँ L। मैंने क्या किया, P और Q के पैरेलल में एक लाइन खींचा है L। आपको पहले क्वेश्चन की फोटो बना लेना चाहिए, फिर सॉल्यूशन में ये मैंने ब्लू कलर या रेड कलर जो किया फिर वो करना चाहिए, ठीक है। तो अब मैंने एक लाइन कुछ इस तरीके से ड्रॉ करी है कि P, Q और L तीनों आपस में पैरेलल हो गए, ठीक है। मैंने कुछ लाइन इस तरह से ड्रॉ करी, आप ऐसे बीच में लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, विच इज कंप्लीटली ओके। तो अब आप अगर थोड़ा सा गौर करोगे तो आपको ना एक Z बनता हुआ दिखेगा। देखो मैं आपको Z की पहचान करवाता हूँ, देखो ये रहा, ये आपको Z बनता हुआ दिखेगा, दिखाई दे रहा है आपको? तो ये रहा वो Z। तो व्हाट माय पॉइंट इज, क्योंकि आ, ये Z बन रहा है तो ये और ये एंगल इक्वल होंगे ना, तो ये हो जाएगा 55 डिग्री। यहाँ पर एक एंगल मेंशन होना चाहिए था, मेरे एंड से शायद हो सकता है क्वेश्चन में गिवन हो, मेरे लिखना मिस हो गया होगा, तो एक एंगल यहाँ पे लिख देता हूँ ताकि क्वेश्चन सॉल्व हो सके, वरना क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाएगा। तो क्वेश्चन समझो ऐसा है कि ये 55 डिग्री गिवन है और ये 45 डिग्री गिवन है, और वो एक्स की वैल्यू आपसे पूछ रहे थे, हो सकता है मेरे से 45 लिखना मिस हो गया था, वरना क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। तो क्योंकि ये ऊपर एक Z बन रहा है तो ये 55 है तो ये 55 है, और वैसे ही आपको नीचे भी एक Z दिखाई देगा, ये 45 है तो उसकी वजह से ये क्या हो जाएगा भाई, 45 हो जाएगा। आ रही है बात पकड़ में, 45 क्वेश्चन में गिवन था, कंफर्टेबल। तो जैसे ही आप 55 और 45 दोनों को ऐड करोगे तो आपको x की वैल्यू मिल जाएगी। तो now you may say x is equal to 55 plus 45, Fifty five plus forty five add कर दो, पाँच और पाँच दस, और ऊपर चला जाएगा पाँच और पाँच दस, वन वन जीरो डिग्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ गए? तो यहाँ पर कौन सा वाला केस लगा है? जेड बनाने वाला। जेड बनाने वाला केस कौन सा होता है? ऑल्टरनेट एंगल होता है, जिसमें हम लोग जेड बनाते हैं। ठीक है, आइडिया क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन फोर की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन फोर में क्या कह रहा है, इतना से सुन लो। क्वेश्चन फोर में आपको ये फिगर गिवन है और ए ई और सी डी को उसने पैरेलल बोला है। ये रहा A E, this is A E और दिस इज सी डी, ये दोनों जो है पैरेलल है क्वेश्चन के हिसाब से, उसने ऐसा बोला हुआ है। और वो आपसे कह रहा है कि फिर ये वाला एंगल फाइंड आउट करके बताओ। देखो उसने यहाँ पर क्वेश्चन मार्क बनाया हुआ है ना, आपको ये वाला एंगल फाइंड आउट करने के लिए कह रहा है। ठीक है, ये रहा वो क्वेश्चन। तो पहले क्वेश्चन कॉपी कर लो, फिर एक और बार ये फोटो बनाओ। अब जो कह रहा हूँ उसमें उसको फिर ड्रॉ करते जाना वहाँ पर। देखो आपको अगर दिखाई देगा कि ये दोनों लाइन क्योंकि पैरेलल है, ये दोनों लाइन क्योंकि पैरेलल है, क्वेश्चन में गिवन है ये, है ना। और ये जो है एक ट्रांसवर्स है, ये जो है एक तिर्यक रेखा है। तो मैंने आपको अभी बताया था वन और फाइव आपस में इक्वल होते हैं, वन और फाइव आपस में इक्वल है, उसको अपन कौन सा एंगल बोलते हैं भाई? करस्पॉन्डिंग एंगल बोलते हैं। तो ये थर्टी फोर है तो ये भी क्या हो जाएगा? थर्टी फोर। ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। ये कौन सा एंगल है सर? करस्पॉन्डिंग एंगल, संगत, संगत कोण है ये। ठीक है, ये थर्टी फोर तो वो भी थर्टी फोर, ये बन गया करस्पॉन्डिंग एंगल। अब आपको दिखाई देगा कि एक लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का सम कितना होता है? वन एटी डिग्री। तो एक लाइन पर क्या क्या बन रहा है? थर्टी फोर, चलो इसको मैं x सोच लेता हूँ तो हो गया x और ये हो गया seventy eight is equal to one eighty degree. आई बात समझ में? यहाँ तक ओके अपन। अब जैसे मैं ऐड करूँगा तो फोर और एट और फोर हो जाएगा टू, विच इज आ जाएगा one seven three one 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 two plus x is equal to one eighty degree. तो x is equal to हो जाएगा one eighty minus one one two, minus करूँगा तो आ जाएगा एट और सेवनटीन हो जाएगा, सेवनटीन में से इलेवन चला जाएगा तो बचेगा सिक्स, तो आंसर हो जाएगा सिक्सटी एट डिग्री। तो x की वैल्यू आएगी इस वाले क्वेश्चन में सिक्सटी एट डिग्री। इत्मीनान से देख लो, कहीं कोई कष्ट हो तो आप मुझसे बिल्कुल कमेंट सेक्शन में पूछना, लेकिन बहुत ही बेसिक सेक्शन चल रहा है, आपको समझने में बिल्कुल भी कष्ट नहीं आएगा, थोड़ा सा बस फोकस बनाना पड़ेगा लेकिन आपको। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव सुनते हैं कि क्वेश्चन नंबर फाइव हमसे क्या कहने की कोशिश कर रहा है। देखो क्वेश्चन नंबर फाइव में कहता है वो, ये एक फिगर हमको गिवन है और उसने कह दिया कि ए बी और सी डी पैरेलल है, this is A B, this is C D, ये दोनों पैरेलल है, और आपसे वो क्वेश्चन में एक्स की वैल्यू पूछ रहा है, ये है वो क्वेश्चन। ठीक है, क्वेश्चन आगे समझ में, अब जरा फोकस करो। ये वन ट्वेंटी प्लस एक्स है, है ना। अब ये दोनों क्योंकि लाइन पैरेलल है और ये उसकी ट्रांसवर्स है, दिस इज द ट्रांसवर्स, अरे पकड़ में तो ना ये एक्चुअली ना ऐसा ही फोटो बना हुआ है, ये ऐसा ही है, मैं आपको सीधा करके बस दिखा रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा एक्सेप्टेंस बन सके। ये ऐसा ही बना हुआ है, कैसा बना हुआ है देखो तो ज़रा, ये ए बी है और ये जो है सी डी है, ठीक है, यहाँ पर एक्स बना हुआ है और यहाँ पर वन ट्वेंटी प्लस एक्स बना हुआ है। तो मैंने क्या किया पता है, मैंने ना इस वाली फ़ोटो को, चलो आपको थोड़ा और जो है बेहतर तरीके से समझ में आ जाए तो उसका नाम नेमिंग भी सही कर देता हूँ तो और दिखाई देगा अच्छे से, थोड़ा नेमिंग सही कर देता हूँ।
ये एक्स कर लो, ये 120 प्लस एक्स कर लो, और ये ए बी कर लो, और ये सी डी कर लो। तो मैंने क्या किया पता है, मैंने ना ये जो फोटो इस तरह से जो रखी है ना, ये जो फोटो इस तरह से रखी है ना, इस फोटो को मैंने ऐसे घुमाया है, इस फोटो को ऐसे घुमाया, ये फोटो है ऐसे घुमाया, ठीक है, ये फोटो को ऐसे घुमाया। तो जैसे ही मैंने इस वाली फोटो को ऐसे घुमा दिया तो उससे क्या हुआ, जैसे ही इस वाली फोटो को ऐसे घुमा दिया तो जो ए बी था वो ए बी इधर आ गया, जो सी डी था वो सी डी इधर आ गया, है ना, ये एक्स इधर आ गया, वन ट्वेंटी प्लस एक्स आ गया। तो ये दोनों फोटो सेम है, उसने बस आपको परेशान करने के लिए इसको आड़ा कर दिया। तो मैं इसको इस तरह से क्यों ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, क्योंकि आपने इसी तरह से मुझसे सीखा हुआ है। आ रही बात पकड़ में, इस तरह से इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि आपने इस तरह से सीखा हुआ है। तो व्हाट माय पॉइंट इज, ये वन ट्वेंटी प्लस एक्स है, है ना, ये वन ट्वेंटी प्लस एक्स है, ये वाला, ये वाला वन ट्वेंटी प्लस एक्स है। तो मैंने बताया था कि ये दोनों एंगल इक्वल होते हैं, ये दोनों, अगर वो वन ट्वेंटी प्लस एक्स है तो ये भी वन ट्वेंटी प्लस एक्स होगा। क्यों सर, उसको अपन करस्पॉन्डिंग एंगल बोलते हैं ना बच्चे। तो इसका मतलब ये वन ट्वेंटी प्लस एक्स है तो ये भी क्या होगा, वन ट्वेंटी प्लस एक्स। जैसे ये इक्वल है वैसे ये इक्वल है, दोनों सेम ही बात है। आ रहा है पॉइंट समझ पे? तो व्हाट माय पॉइंट इज, एक लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री। तो you may write x plus 120 plus x is equal to 180 degree. इसका मतलब आप लिख सकते हो two x is equal to sixty degree, so x is equal to thirty degree, आप ऐसे लिख सकते हो। आ गई बात समझ में? तो क्वेश्चन नंबर 5 का जो राइट आंसर है विच इज 30 डिग्री। कंफर्टेबल? चलिए क्वेश्चन नंबर 7 के बारे में सोचते हैं एक बार। 7 आपको क्वेश्चन नंबर 6 के बारे में सोचते हैं, एक बार आपको 6 समझाता हूँ, 6 सुन लीजिए। क्वेश्चन नंबर 6 क्या कहता है कि ओपी और आरएस एक दूसरे के पैरेलल है। This is OP and this is RS, दोनों एक दूसरे के पैरेलल है, ठीक है। और आपको एंगल पी क्यू आर पूछ रहा है। पी क्यू आर कहाँ पर बना हुआ है पहले ये देख लो। ये लिखा हुआ है पी, ये लिखा हुआ है क्यू और ये लिखा हुआ है आर, मतलब ये वाली चीज़ पूछ रहा है आपसे। कंफर्टेबल है? तो उसने आपसे ये वाला एंगल पूछा हुआ है। तो अब आप ये पहले क्वेश्चन कॉपी कर लीजिए, कंफर्टेबल। अब उसके बाद फिर उसका सॉल्यूशन देखिए, लेकिन दोबारा से वो फोटो बना लीजिएगा एक बार। अब जैसे आपको ये वाला क्वेश्चन सॉल्व करना है तो चलो ऐसा करते हैं कि ये वाला क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क में देते हैं। आपने मेरे से पाँच पाँच क्वेश्चन सीखे, छठे वाले क्वेश्चन के लिए आप एफर्ट दीजिएगा। इस वाले क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट सेक्शन में डालेगा कि पी क्यू आर की वैल्यू क्या होगी। मैं कमेंट सेक्शन में आपका आंसर देखूंगा। एक बार क्वेश्चन नंबर 6 आपको मैं अभी सॉल्व करके बता देता हूँ, ठीक है। एक बार जैसे मैं क्वेश्चन नंबर 6 बताऊंगा, फिर उसके बाद मैंने कुछ नए क्वेश्चन भी आपके लिए सोचे हुए हैं, फिर वो नए क्वेश्चन भी आपको मैं सॉल्व करके इसी वाले वीडियो लेक्चर में बताने वाला हूँ, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 एक बार सुन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 में मेरे को गिवन था कि ओपी और आर एस दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं और पी क्यू आर मतलब ये वाला एंगल आपसे पूछ रहा था और ये डेटा भी आपको साथ में गिवन था, ये था वो क्वेश्चन, ठीक है। आ, एक बार जैसे आप इसको सॉल्व करेंगे तो किस तरह से सॉल्व होगा एक बार देख लीजिए इत्मीनान से। मैं एक लाइन खींचूंगा, एक लाइन ओपी को एक्सटेंड करते हुए। तो मैंने ये जो डॉटेड लाइन खींची है, मैंने इस ओपी को आगे बढ़ा दिया है, बस मैंने ओपी को एक्सटेंड कर दिया। तो आप अपने हिसाब से ऐसा थोड़ा मोड़ा चेंजेस कर सकते हैं, ओपी को आगे तक ले गए या फिर कोई पैरेलल में लाइन ड्रॉ कर लिए, ये कंसिडरेबल होता है, आप इसे कर सकते हैं इतना। तो मैं इसे आगे खींच कर ले गया, ठीक है। अब आपको दिखाई देगा क्योंकि ओपी और आर एस आपस में पैरेलल है और इसीलिए अगर ये 130 डिग्री है तो ये भी कितना होगा, 130 डिग्री होगा। मतलब ये जो दोनों हैं ये एंगल इक्वल होंगे। आप मुझे बताओ ये दोनों कौन से एंगल होते हैं जो इक्वल हो जाते हैं? ये दोनों होते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल, है ना, करस्पॉन्डिंग एंगल होते हैं जो इस तरह से इक्वल हो जाते हैं। कंफर्टेबल है? तो ये हो गया 130। अब क्योंकि एक लाइन पर बनने वाले सारे एंगल की वैल्यू होती है 180 डिग्री, अब उसमें 130 तो ये वाला सेक्शन ले चुका, टोटल 180 था जिसमें 130 ले चुका, तो ये जो छोटा वाला जो सेक्शन बचेगा, दिस वन, ये वाला जो बचेगा छोटा वाला, तो 180 में से 130 माइनस हो जाएगा, टोटल होता है 180, उसमें से 130 तो उस तरफ चला गया, तो इस तरफ के लिए बचा ओनली 50। समझ में आ गया ये छोटा वाला कैसे 50 बना, ठीक है। और वैसे ही ये लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का वैल्यू होगी 180, जिसमें से 110 तो निकल गया, तो यहाँ पे कितना बचेगा 70। यहाँ तक कंफर्टेबल है, इतना क्लियर हो गया। अब आपको ना एक ट्रायंगल दिखाई दे रहा होगा, ये रहा वो ट्रायंगल, देखो मैं बना के दिखाता हूँ आपको, ये रहा वो ट्रायंगल, आपको ट्रायंगल दिखाई दे रहा होगा, दिखाई दे रहा है ट्रायंगल। और ट्रायंगल के हम लोग को ये वाला फंडा पता है कि इंटरनल एंगल का सम, वीडियो नंबर 2 में ही बताया था कि ट्रायंगल में इंटरनल एंगल का सम, इंटीरियर एंगल का सम होता है 180 डिग्री। किसी भी त्रिभुज के अंतः कोणों का योग होता है 180 डिग्री, तो उसमें 70 और 50 तो ये निकल गया, तो 70 और 50 होता है 120, तो 180 में 120 तो निकल गया, 180 में 120 निकल गया, तो क्वेश्चन मार्क के लिए कितना बचा, 60। आया पॉइंट समझ में? तो अंदर के तीनों का जो सम है वो होना चाहिए था 180, तो ऊपर 70 और 50 पहले से ले चु-, ले चुका था वो, तो बच, टोटल 180 में 70 और 50 मतलब 120 ले लेगा, तो नीचे के लिए तो 60 ही बचेगा ना। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, क्वेश्चन नंबर 6 का राइट आंसर है 60। अगर आपने कमेंट सेक्शन में आंसर 60 डाला होगा, शाबाश, आपने बहुत बढ़िया किया। अब हम लोग चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर 7 पर। एक बार क्वेश्चन नंबर 7 सुन लेते हैं इत्मीनान से। क्वेश्चन नंबर 7 में आपको गिवन है कि ए बी और सी डी पैरेलल है, this is A B, this is C D, ये दोनों जो है ना आपको पैरेलल गिवन है, ठीक है। अब आपको क्या करना था, y की वैल्यू निकाली थी और साथ में ये भी डेटा कुछ गिवन था आपको। तो मैं क्या करने वाला हूँ, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 6 की तरह क्वेश्चन नंबर 7 में ही फंडा अप्लाई करूंगा। मैं इसमें इसे एक्सटेंड करने वाला हूँ, ठीक है। मैंने इसे एक्सटेंड कर दिया, मतलब ऊपर की तरफ बढ़ा दिया। तो जैसे मैंने ऊपर की तरफ बढ़ाया, तो अब क्योंकि ए बी और सी डी पैरेलल था, तो इस वजह से क्या होगा, अगर ये वाई है तो ये भी वाई होगा, ये दोनों इक्वल होंगे। और ये कौन सा एंगल होता है, करस्पॉन्डिंग एंगल, संगत कोण होता है वो, एग्री। और एक लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का सम होता है 180 डिग्री। अब उसमें 130 तो इस तरफ आ गया, तो इसके लिए 180 में से 130 कट जाएगा, तो इसके लिए कितना बचेगा, 50। कंफर्टेबल है अपन। तो ये छोटा वाला है 50, ऊपर वाला है 20 और इस तरफ है वाई। अब ये आपको ना एक ट्रायंगल दिखाई दे रहा होगा, ये रहा वो ट्रायंगल, देख लो भाई वो ट्रायंगल, ये आपको एक ट्रायंगल दिखाई दे रहा होगा, दिखाई दे रहा है एक ट्रायंगल, ओके है। तो एक ट्रायंगल पर बनने वाले सारे, सारे इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री। तो ट्रायंगल के सभी अंतःकोणों का योग होता है 180 डिग्री, जिसमें से ये है 50 और ये है 20, तो 50 और 20 मतलब कि 70 ऑलरेडी लिया जा चुका है। तो 180 में 50 और 20 70 ऑलरेडी ले चुके हैं, तो कितना बचेगा वाई के लिए, 180 में 70 माइनस करूंगा तो आंसर आएगा 110 डिग्री। तो क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर है 110 डिग्री।
कंफर्टेबल है ठीक है, साथ साथ क्वेश्चन मैं बना चुका हूँ। एक बार वीडियो को पॉज करो, स्क्रीनशॉट लो और क्वेश्चन नंबर एट, नाइन और टेन पर ज़रा कोशिश करो। एट, नाइन, टेन का आंसर अभी आप सॉल्व करके पहले कमेंट सेक्शन में डालेंगे, उसके बाद आप मेरा सॉल्यूशन सुनेंगे। ठीक है, साथ साथ क्वेश्चन बता चुका हूँ, तीन क्वेश्चन तो आप करके देखो। चलिए, आई होप कि आपने एट, नाइन, टेन का आंसर कमेंट सेक्शन में डाला होगा। मैं क्वेश्चन नंबर एट आपको सॉल्व करके बताता हूँ, एक बार सुन लीजिए। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहते हैं, जरा ख्याल करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट पर मुझे ए बी और सी डी दोनों पैरेलल गिवन है, A B and C D ये दोनों आपस में पैरेलल है, गिवन है। और एफ एच और बी भी पैरेलल है, ये एफ एच और ये बी, ये भी दोनों आपस में पैरेलल है, वो भी मुझे गिवन है। अब बोल रहा है एंगल एफ एच ई की वैल्यू क्या, एंगल एफ एच ई की वैल्यू क्या होगी। तो पहले आप ढूंढ लो कि एफ एच ई है कहाँ पर, तो आप देखोगे तो एफ एच ई आपको यहाँ पर मिलेगा, तो आपको इसकी वैल्यू आपसे पूछ रहे हैं। कंटेंट आ गया समझ में। अब देखो ये कैसे सॉल्व होगा भाई। सी <clears throat> मुझसे इस वाले एंगल की वैल्यू पूछा है ना, तो मैं क्या करने वाला हूँ, मैं इस वाली लाइन को ना थोड़ा सा एक्सटेंड कर देता हूँ ऐसे, ये अच्छे, इसे मैंने एक्सटेंड कर दिया, ठीक है। और मुझे पता है कि एक लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का सम कितना होता है, वन एटी डिग्री होता है। अब वन एटी डिग्री में साठ और पचास मतलब एक सौ दस तो ऑलरेडी वो ले चुका है, तो वन एटी में वन टेन ऑलरेडी वो ले चुका है, तो आपके लिए बचेगा सेवेंटी, तो ये हो गया सेवेंटी डिग्री। यहाँ तक कंफर्टेबल है अपन। तो मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ, आप अगर थोड़ा सा गौर करोगे तो आपको दिखाई देगा बहुत आराम से, थोड़ा सा अगर गौर करोगे तो कैसा सीन बन रहा है जरा एक बार इत्मीनान से देख लो। ये जो दोनों है ना, ये दोनों पैरेलल लाइन्स है। कौन दोनों पैरेलल है, देखो आपके लिए ग्रीन कलर यूज कर रहा हूँ, ये दोनों पैरेलल लाइन्स है, this one and this one, ये दोनों आपस में पैरेलल लाइन्स है, ठीक है। अब मैंने पैरेलल लाइन्स में आपको करस्पॉन्डिंग एंगल बता रखा है, अब आपको करस्पॉन्डिंग एंगल समझ में आना चाहिए। ये वाला सेवहत्तर और ये वाला angle, this one and this one, ये और ये दोनों ही आपस में इक्वल होंगे और वो है करस्पॉन्डिंग एंगल। ये अगर सेवेंटी है तो ये भी कितना हो जाएगा, सेवेंटी हो जाएगा, ठीक है। आप ये लॉजिक अप्लाई कर सकते थे। और अगर मान लिया आपको दिखाई दे रहा हो कि ये भी मैंने आपको बताया था नंबर फोर करके मेरा रूल था पिछले वाले वीडियो में कि सत्तर और ये मान लिया एक्स है, इन दोनों का सम एक सौ अस्सी डिग्री होना चाहिए, ठीक है। पॉइंट है क्या समझ में। तो कंटेंट क्या बन रहा है, कंटेंट ये बन रहा है कि क्योंकि जो है, क्योंकि ये सत्तर है तो ये भी होगा सत्तर, दिस इज सत्तर, दिस इज सत्तर, ये बनेगा अपना, uh, विच इज करस्पॉन्डिंग एंगल। और एक लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का सम कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री। तो ये रही वो लाइन जिस पर सारे के सारे एंगल बन रहे हुए, ये रही वो line, this is the line, this is the line जिस पर वो एंगल बन रहा है। तो सारे एंगल का सम कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री। ये सत्तर हो गया तो ये कितना होगा, अब एक सौ अस्सी डिग्री टोटल सम होता है जिसमें सत्तर तो लिया जा चुका है, सेवेंटी ले लिया तो कितना बचेगा, वन वन जीरो डिग्री। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है वन वन जीरो डिग्री। देखो ज्योमेट्री ना ऐसे ही पढ़ा जाता है, मतलब कि आपको फोटो में ही सोचना होता है, फोटो में ही काम करना होता है, कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए, आपके माइंड में होने चाहिए, फिर आपको उसमें फोटो देख देख कर अप्लाई करना आना चाहिए। ज्योमेट्री जो है पूरा, अ, फोटो का खेल है, आपको फोटो के साथ में एंगल्स वगैरह के साथ में खेलना आना चाहिए। आपको अगर फोटो वगैरह बहुत अच्छे समझ में आ रही है तो आपको ज्योमेट्री बहुत अच्छे समझ में आएगा। तो फोटो में इस तरह से मैं चेंजेस करूँ ना, ये सारे आपको सीखने हैं, यही सॉल्व ज्योमेट्री को सॉल्व करने का सही तरीका होता है। अब जैसे इसे देखो, इस टाइप का क्वेश्चन मैं ऑलरेडी इसके पिछले वाले वीडियो में आपको बता चुका हूँ, जरा आप सॉल्व करके देखिए भाई खुद से। एक्स ओ वाई पूछ रहा है, एक्स ओ वाई मतलब ये वाला एंगल आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो मैंने कहा था कि आप ऐसे एक लाइन खींच लो जिससे ये जो है जेड बन जाएगा। अब देखो आपको दो जेड दिखाई दे रहे होंगे, एक ये रहा वो जेड और एक ये रहा वो जेड, है ना, ये रहा वो जेड। तो मैं अलग कलर यूज़ कर लेता हूँ आपके लिए, ये मैंने ग्रीन कर दिया, तो आपको दो जेड दिखाई दे रहे होंगे। और मैंने आपको बताया था कि जेड जब भी बनता है तो हमेशा बनता है ऑल्टरनेट एंगल, एकांतर कोण। आपको ये दिमाग में रखना ना, कंसेप्ट एक बार दे दिया मैंने तो। तो जेड जब भी बनता है तो वो बनता है ऑल्टरनेट एंगल, एकांतर कोण। तो किस तरीके से बनता है एक बार इत्मीनान से देख लो। आ, ये है 125 डिग्री, है ना, ये 125 डिग्री है। तो एक लाइन पर बनने वाले सारे एंगल का सम कितना होता है भाई, 180, है ना। तो ये है वो लाइन जिस पर सारे एंगल बनेंगे, तो 125 180 में से निकल गया, गॉट इट। तो इसके लिए कितना बचेगा भाई, 55, ये हो गया 55। तो ये छोटा वाला है 55 और ये है 125, दोनों को जोड़ोगे तो।